हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Vaid kumar ke gharelu nuskhe और आज की इस वीडियो में हम आपको हाई ब्लड प्रेशर से छुटकारा दिला देने वाला एक बहुत ही आसान और आयुर्वेदिक उपाय बताने जा रहे हैं। दोस्तों, blood pressure बढ़ना आजकल सामान्य बात हो गई है। मानसिक तनाव अधिक होने के कारण कम उम्र में ही हाई ब्लड प्रेशर होने लगता है। एक्सरसाइज करते समय चिंता करने से, डर की वजह से या गुस्सा आने से कुछ समय के लिए blood pressure बढ़ सकता है, जो जल्दी ही सामान्य भी हो जाता है। टेम्परेरी थोड़ा blood pressure बढ़ना उतना हानिकारक नहीं होता जितना स्थायी रूप से बढ़ा हुआ रहता है। दोस्तों, इसका उपचार करना बहुत ज़रूरी है, अन्यथा हाई ब्लड प्रेशर की वजह से हमें बहुत सारी तकलीफ हो सकती है, हमारे शरीर को, हमारी हेल्थ को बहुत नुकसान पहुंच सकता है। दोस्तों, हाई ब्लड प्रेशर की वजह से नसों को नुकसान पहुंचता है। सामान्य रूप से नसें लचीली और मजबूत होती हैं। बीपी हाई होने की वजह से नसें क्षतिग्रस्त हो जाती हैं और इस वजह से रक्त को अंगों तक पहुंचाने में काफ़ी मुश्किल होती है। हाई ब्लड प्रेशर की वजह से हृदय पर भी दबाव पड़ता है। हृदय को पूरे शरीर तक रक्त पहुंचाने में अधिक ताकत लगानी पड़ती है। इससे हृदय की मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं और अंत में हार्ट अटैक का कारण बनता है। दिमाग को भी बढ़े हुए blood pressure से नुकसान होता है। इसके कारण छोटा या बड़ा ब्रेन स्ट्रोक होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। blood pressure की वजह से किडनी फेल होने का खतरा रहता है। इसके कारण किडनी अपना काम सही तरीके से नहीं कर पाती है और शरीर से विषैले तत्वों को बाहर नहीं निकाल पाती है और उसी की वजह से डायलिसिस का सहारा लेना पड़ जाता है। दोस्तों, हाई ब्लड प्रेशर से आंख प्रभावित होती है। हाई ब्लड प्रेशर के कारण आंखों के रेटिना तक रक्त की सप्लाई बाधित होती है, जिसके कारण आंख में ब्लीडिंग, धुंधलापन या बिल्कुल ना दिखाई देने की समस्या उत्पन्न हो जाती है। हाई ब्लड प्रेशर की वजह से यौन संबंधी समस्याएं बढ़ जाती हैं, महिलाओं में भी और पुरुषों में भी। हाई ब्लड प्रेशर के कारण पेशाब के साथ अधिक मात्रा में कैल्शियम शरीर से बाहर निकल जाता है। इससे हड्डियां कमजोर हो जाती हैं और जल्दी ही टूट भी सकती हैं। हाई ब्लड प्रेशर की वजह से निद्रा नहीं आती है रात में, यानी अनिद्रा का रोग बढ़ जाता है। blood pressure बढ़ा हुआ रहने से नींद ना आने की समस्या पैदा हो जाती है। दोस्तों, आइए अब बताते हैं आपको हाई ब्लड प्रेशर से छुटकारा पाने का एक बहुत आसान और आयुर्वेदिक उपाय।
दोस्तों, इसके लिए आप एक कप पानी ले लीजिए और उसमें गुड़हल के सूखे चार फूल डाल दीजिए या फिर गुड़हल के फूलों का जो पाउडर होता है एक चौथाई चम्मच आप उसमें डाल दीजिए और दालचीनी का पाउडर एक चौथाई चम्मच या एक इंच लंबा दालचीनी का टुकड़ा उसमें डालकर हल्की आंच पर पाँच मिनट के लिए उबालें और इसके बाद इसको छानकर इसमें एक चम्मच या स्वाद के अनुसार शहद मिलाएं और आधा चम्मच नींबू का रस डालकर इसको पिएं। दोस्तों, ये एक समय की यानी एक टाइम की खुराक है। इसी तरह से आपको पूरे दिन में दो या तीन बार पीना चाहिए। पंद्रह दिनों के अंदर हाई ब्लड प्रेशर की समस्या हमेशा के लिए गायब हो जाएगी। दोस्तों, यदि हम इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये पूरी तरह से सेफ है, आयुर्वेदिक है, इससे आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। दोस्तों, इसके साथ साथ आपको कुछ परहेज भी करना ज़रूरी है, जैसे ज़्यादा घी तेल वाली या तली हुई चीज़ें ना खाएं या यदि खानी पड़ जाएं तो बहुत ही कम मात्रा में इसका सेवन करें। फल और हरी सब्जियों का ज़्यादा प्रयोग करें और जिन खाद्य सामग्रियों में नमक बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है उनका उपयोग कम या बिल्कुल ना करें तो अच्छा है, जैसे अचार, पापड़, चिप्स, टोमेटो केचप। और डब्बे के अंदर जो बंद खाद्य पदार्थ हैं उनका सेवन नहीं करना चाहिए, ये हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारी ये वीडियो और बताया गया नुस्खा आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। वीडियो देखने और सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.